तो कल जो हम लोगों ने लास्ट क्लास अपनी एंड की थी वो डिब्रॉय हाइपोथेसिस के सेकेंड पार्ट वाले वीडियो को समझ के की थी। उसके बेसिस पे मैंने तुम लोगों को शीट कैसे आज शेयर की है, जिन क्वेश्चंस के आगे रेड टिक मार्क है वो आप अपने डिब्रॉय हाइपोथेसिस के बेसिस पे कर सकते हो। एंड ऑब्वियस है कि जिनके आगे रेड टिक मार्क नहीं है वो तुम लोगों का Heisenberg's Uncertainty Principle करके एक टॉपिक है जिसको हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड न्यूमेरिकल है, इस टॉपिक को पढ़ने के बाद वो तुम लोग आज कर सकते हो। आज का दिन तुम्हारे पास है, इवन कल का दिन भी तुम्हारे पास है, that is Saturday, ठीक है। संडे के दिन अपने अपने डाउट्स जो भी रहेंगे कि कौन सा क्वेश्चन नंबर के साथ तुम लोगों का कौन सा आंसर मैच नहीं हुआ है वगैरह, वो सब कैसा भेजना शुरू कर देना करके, ठीक है। अच्छा, अभी इसके अलावा तुम लोगों के पास शीट है, शीट में क्वेश्चन को सॉल्व करते जाओ। 75% अपना एटॉमिक स्ट्रक्चर कैसा ख़त्म हो चुका है बराबर, तो उसमें मैक्सिमम क्वेश्चन तुम लोगों से बन जाने चाहिए करके। तो अभी देखो Heisenberg's Uncertainty Principle, ये वाला टॉपिक हम लोग अभी शुरू करते हैं। तो देखो पहले तो ये टॉपिक ही एक बहुत ही अनसर्टेन टॉपिक है। अनसर्टेन टॉपिक का मतलब जितने आसान इसके न्यूमेरिकल्स होते हैं उतना आसान एक्चुअल में है नहीं। Basically it is a part of quantum mechanics. ये आप लोगों के क्वांटम फिजिक्स या फिर कह सकते हो क्वांटम केमिस्ट्री का हिस्सा है। क्वांटम केमिस्ट्री की दुनिया एक बहुत ही वास्ट सी दुनिया है करके, उसमें आप अगर जैसे किसी एक चीज़ को बताते हो करके कि अच्छा हाँ ये चीज़ ऐसी है करके, तो फिर नेक्स्ट इंस्टेंस ऑफ टाइम तुम्हें पता चलता है कि नहीं ये ऐसी नहीं कुछ ऐसी थी। So there are many things about quantum chemistry, but हम लोगों को क्वांटम केमिस्ट्री के डिटेल में बिल्कुल नहीं जाना है क्योंकि है ही नहीं हमारे सिलेबस में क्वांटम केमिस्ट्री। हमारे सिलेबस में क्वांटम केमिस्ट्री की सिर्फ एक छोटी सी, छोटी सी मतलब उसका वन बाय थाउजेंड टाइम्स का वाला हिस्सा भी नहीं बोलना चाहिए, एक पार्ट है, this is known as Heisenberg Uncertainty Principle. पहले तो Heisenberg's Uncertainty Principle के बारे में जानने से पहले थोड़ा सा अपन क्या कर लेते हैं, उसके बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लेते हैं, फिर उस इन्फॉर्मेशन को अप्लाई करके आ, मैं कोशिश करूँगी समझाने की, बट ऑब्वियस है कि इस चीज़ की जो एकदम डेप्थ तक की फीलिंग है वो शायद पॉसिबल ना हो पाए करके। कई डाउट्स छोटे छोटे दिमाग में अराइज होंगे कि ऐसा क्यों, ऐसा क्यों नहीं, ठीक है। जिस क्यूरियोसिटी को तुम लोगों को कैसा है अप टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड उसको शांत रखना पड़ेगा। हो सकता है अगर तुम आगे जाने के बाद पीजी में फिजिकल केमिस्ट्री लो, उसमें अगर तुम क्वांटम केमिस्ट्री पे रिसर्च करो तो मे बी तुम्हें Heisenberg's Uncertainty Principle या हाइसेनबर्ग के रिसर्च पेपर्स के बारे में और डिटेल में बातचीत करने को मिले। बट ट्वेल्थ हमें जितना सिलेबस रिस्ट्रिक्ट करता है हम उतने पे बातचीत करेंगे, ठीक है। देखो तो Heisenberg's Uncertainty Principle जानने से पहले हम लोग एक मैक्रोस्कोपिक बॉडी के बारे में बात करते हैं। Let's say यहाँ पर आप लोगों के पास एक बॉल रखी हुई है, फुटबॉल, रेस्ट पोजीशन पे है। तो let's say t equal to zero है, इसकी initial velocity let's say u equal to zero है, क्योंकि रेस्ट पोजीशन पे है। अब मैंने क्या किया, या पीछे से एक लड़का या लड़की जो भी है वो आया और उसने कैसा इस बॉल को किक मारा, तो बॉल कुछ समय तक फॉर फ्यू सेकेंड्स वो क्या करती है, गोल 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 घूमती है, और गोल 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 घूमने के बाद ये इतना डिस्टेंस वो कवर करते हुए इस पॉइंट तक पहुंच जाती है। अब मान लेते हैं जो टाइम इंटरवल उसने ट्रैवल किया, लेट से उसने थर्टीन सेकेंड्स का ये टाइम इंटरवल ट्रैवल किया, और अभी आपने जब उसको किक मारी तो उसके पास मे बी कोई सर्टेन एक्सेलरेशन होगा करके, ए की कोई वैल्यू मान लो three metre per second square है। अब अगर कोई तुमसे पूछेगा कि अभी यहाँ पर इसका अच्छा डिस्टेंस ट्रैवल भी मैं तुम्हें बता देती हूँ कि यहाँ पर जो ये टोटल डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है, मान लेते हैं ये आपका फाइव सेंटीमीटर है, इमेजिन, ठीक है, या पाँच मीटर है, फाइव सेंटीमीटर तो काफ़ी छोटा हो जाएगा, या जो भी आप बोलो। तो अभी बताओ करके इसकी वी कितना होगा। तो जो तुमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में जो क्लासिकल फिजिक्स पढ़ी थी, न्यूटोनियन फिजिक्स, बेसिकली न्यूटन की जो फिजिक्स थी आप लोगों की, दो टाइप की फिजिक्स होती है, क्लासिकल और एक होती है आपकी रिलेटिव, ठीक है। क्लासिकल फिजिक्स जो आप लोग अभी इलेवेंथ में भी पढ़ोगे, प्रोजेक्टाइल मोशन और इसके अलावा एफ बी टी वगैरह बनवाओगे वगैरह वगैरह, जो काम मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, मुझे तो फिजिक्स बल्कि बिल्कुल पसंद नहीं आती है। अच्छा, तो इसमें तुमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में कुछ काइनेमेटिक इक्वेशंस पढ़ी होंगी, v square equal to u square plus two A S, S equal to U T plus half A T square, ऐसी कुछ तीन इक्वेशन थी काइनेमेटिक्स की। तो उन तीन काइनेमेटिक्स की इक्वेशन को यूज करके तुम्हें जो जो चीज़ें क्लासिकल फिजिक्स में पूछी जाएंगी तुम उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में सब बता दोगे कि आज अभी से दस सेकेंड बाद, दस मिनट बाद, पंद्रह मिनट बाद, चौदह मिनट बाद वो पर्टिकुलर फुटबॉल कितने डिस्टेंस पे होगी, कितनी वेलोसिटी के साथ होगी, है ना। और भी जो जो क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, इवन उसका मोमेंटम भी आप बता सकते हो, because momentum is what, it is the product of mass into velocity. अब बॉल अगर ट्रैवल कर रही है तो उसका मास तो चेंज होगा नहीं। तो कहने का, बातचीत करने का मतलब सिर्फ ये है कि अगर आपके पास कोई मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल होता है, मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल का मतलब एक ऐसी बॉडी जिसके पास हैवी मास होता है, तो अगर आपके पास एक मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल है तो उस मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल के पास अगर एक अच्छा खासा मास, एक बड़ी बॉडी है, जैसे कोई भी गाड़ी, जैसे कोई बॉल, जैसे कोई फुटबॉल, जैसे कोई चिड़िया, जैसे कि हम, तो ऐसी मैक्रोस्कोपिक बॉडीज़ का आप एग्जैक्ट पोजीशन क्या होगी और आप उनके इसमें एग्जैक्ट उनका मोमेंटम कितना होगा, ये आप क्या कर सकते हो, कैलकुलेट कर सकते हो करके, ठीक है। उनकी एग्जैक्ट वेलोसिटी बल्कि आप कैलकुलेट कर सकते हो। लेकिन जहाँ पे जैसे मैं वर्ड बोल रही हूँ कि आप उसकी एग्जैक्ट वेलोसिटी कैलकुलेट कर सकते हो, आप उसकी एग्जैक्ट पोजीशन कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जब कोई भी चीज़ आप एग्जैक्ट मेजरमेंट नहीं ले पाते, ठीक है, आप एग्जैक्ट मेजरमेंट नहीं ले पाते, कुछ ना कुछ मेजरमेंट लेते वक्त आपसे एक एरर हो जाती है। Let's say imagine उस पर्टिकुलर चीज़ की एग्जैक्ट डिस्टेंस जो उसने ट्रैवल किया वो पाँच मीटर है।
मैं जब उसको मेजर करने गई, वैसे तो पाँच मीटर एक बहुत बड़ा डिस्टेंस है जिसको मेजर करने में कोई गलती ऐसे तो नहीं होनी चाहिए, लेकिन इमेजिन मेरे से गलती हो गई, ठीक है, और मेरी जो गलती है, हो सकता है मैं पाँच मीटर से ज़्यादा मेजर कर लूँ, हो सकता है मैं पाँच मीटर से कम मेजर कर लूँ, तो दिस गलती is known as error और this is known as uncertainty. तो जब हम मैक्रोस्कोपिक बॉडीज़ के साथ बात करते हैं तो मैक्रोस्कोपिक बॉडीज़ में इन एरर के होने के चांसेस बहुत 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 कम होते हैं। अब बताओ, तुम्हें अगर स्केल से जब तुम कंस्ट्रक्शन करते हो दस सेंटीमीटर कोई ड्रॉ करने को बोलेगा तो दस सेंटीमीटर को क्या ड्रॉ करने में तुमसे एरर हो जाएगा? नहीं होगा। चलो मान लेते कल को हो गया, किसी ने तुमसे ये बोला कि टेन पॉइंट वन टू ड्रॉ करो, तो तुम्हारी जो स्केल होती है तो टेन पॉइंट वन तक तुम्हें एक्यूरेसी देती है, तुम टेन पॉइंट वन टू कैसे ड्रॉ करोगे? तुमने अंदाजे के थ्रू एक नंबर पे जाके मार्क कर दिया, अच्छा ये मेरा टेन पॉइंट वन टू है, बस बात खत्म करके। तो इस तरीके से तुमसे एरर हुई, लेकिन ये एरर इतनी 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 ज़्यादा छोटी है कि इसका कोई सिग्निफिकेंट असर नहीं पड़ता है मैक्रोस्कोपिक किसके इसमें, बॉडीज के इसमें। लेकिन अगर आप लोगों के पास एक माइक्रोस्कोपिक बॉडी है, माइक्रोस्कोपिक बॉडी का मतलब आप लोगों के पास इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है वगैरह वगैरह, ऐसी माइक्रोस्कोपिक बॉडी से अगर मान लेते हैं आप लोगों का कोई रेडिएशन आकर टकराता है, ठीक है, या फिर माइक्रोस्कोपिक बॉडीज का अगर तुम मान लेते हैं आपका एक ऑर्बिट है, इस ऑर्बिट में आप लोगों का गोल गोल एक इलेक्ट्रॉन करके कैसा घूम रहा है, लेट से ये इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, तो पहली बात तुमको इतना तो पता है कि इलेक्ट्रॉन अपनी कंटिन्यूअस पोजीशन चेंज करता रहेगा, अगर मैं बोहर थ्योरी को कंसिडर करूँ तो, ठीक है। अभी इस टॉपिक को भूल जाना करके कि इलेक्ट्रॉन एक वेव के जैसा है, बट अगर मैं बोहर के कंसेप्ट को कंसिडर करूँ तो उस ऑर्बिट वो स्टेशनरी है, उस ऑर्बिट के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन एक्चुअल में आप लोगों का क्या हो रहा है, गोल गोल घूम रहा है, हर वक्त, हर मिली सेकेंड, हर नैनो सेकेंड इलेक्ट्रॉन की पोजीशन बदल रही है, बराबर है, इलेक्ट्रॉन की पोजीशन बदल रही है। अब तुम बोलोगे कि इलेक्ट्रॉन की पोजीशन बदल रही है तो एक काम करते हैं अपन इलेक्ट्रॉन की पोजीशन को डिटेक्ट करते हैं करके, ठीक है, तो हम इलेक्ट्रॉन की पोजीशन को डिटेक्ट करना हमने शुरू किया। तो हाइसेनबर्ग ये कहता है कि किसी भी माइक्रोस्कोपिक बॉडी की, अब बेसिकली इस टॉपिक में हम इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे, अगर आप उसकी एग्जैक्ट पोजीशन निकालने जाओगे तो एग्जैक्ट पोजीशन निकाल ना पाओगे, एग्जैक्ट पोजीशन ना निकाल पाओगे, कुछ ना कुछ वहां पे एरर हो जाएगी, कुछ ना कुछ आपसे एरर हो जाएगी, आप उसकी एरर हो जाएगी आपसे। इवन अगर तुम उस पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन की इस इंस्टेंस पे वेलोसिटी कितनी थी और इस इंस्टेंस पे वेलोसिटी कितनी थी, अगर ये कैलकुलेट करने जाओगे तो आप एग्जैक्ट वेलोसिटी आप कैलकुलेट नहीं कर सकते उस पर्टिकुलर पॉइंट पे उसकी वेलोसिटी क्या है करके, ठीक है। अगर आपने कुछ लेट से कुछ मैथमेटिकल फॉर्मूले लगाकर या कुछ भी करके अगर आपने लेट से कुछ डिराइव कर भी लिया, कुछ निकाल भी लिया, तो उसमें भी आप लोगों की क्या रहेगी करके, आप लोगों का अनसर्टेनिटी रहेगी करके, ठीक है, आप लोगों की क्या रहेगी करके अनसर्टेनिटी रहेगी, कुछ ना कुछ आप लोगों के काम में इनएक्यूरेसी आपके मेजरमेंट में आ ही जाएगी करके, ठीक है, यानी कि अगर तुम वेलोसिटी को निकालने में कुछ गड़बड़ी कर रहे हो तो वेलोसिटी को निकालने में तुमसे कुछ गड़बड़ी हो गई, लेकिन with comparison to macroscopic bodies microscopic bodies में ये जो गड़बड़ियाँ होती हैं, ये गड़बड़ियाँ काफ़ी सिग्निफिकेंट होती हैं करके। ठीक है, ये आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा क्या होती हैं करके आप लोगों की सिग्निफिकेंट होती हैं। ये इतनी छोटी नहीं होती हैं कि हम लोगों ने करके इनको इग्नोर कर देते हैं। जैसे मान लेते हैं आप लोगों की बॉडी का पोजीशन जो है वो फाइव मीटर है और तुमसे एरर हुई zero point zero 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 यानी कि टेन की power minus thirty one metre की। क्या मतलब है फाइव मीटर के कंपेयर में टेन की power minus thirty one metre का कोई वैल्यू नहीं है। So you will ignore that. लेकिन लेकिन अगर मान लेते हैं आपकी पोजीशन टेन की पावर माइनस ट्वेंटी एट है और आपसे एरर होगी टेन की पावर माइनस थर्टी वन का, तो minus twenty eight and minus thirty one बीच में सिग्निफिकेंट है। ठीक है, उसकी छोटी क्वांटिटी यहाँ पे भले ही वो किसी और के रिस्पेक्ट में बहुत छोटी हो, लेकिन फिलहाल अभी माइक्रोस्कोपिक के रिस्पेक्ट में वो एक बहुत बड़ी क्वांटिटी है करके। तो आपका Heisenberg's Uncertainty Principle कहता है कि जब भी आप किसी भी माइक्रोस्कोपिक बॉडी की आप क्या करोगे करके, अगर उसकी एग्जैक्ट पोजीशन निकालने की कोशिश करोगे तो वो पॉसिबल नहीं है। ज़रूर आपसे कोई ना कोई गड़बड़ हो जाएगी और वो गड़बड़ आपकी ऐसा नहीं है करके कि आप उसको इग्नोर कर सकते हो, मतलब वो इतनी छोटी गड़बड़ नहीं है एज कंपेयर टू एक्यूरेसी कि चलो जान दो इतनी छोटी गड़बड़ को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Let's imagine तुम्हारे पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं, इमेजिन you have one crore और तुम में से कोई आके तुमसे एक रुपये मांग के जाता है, सो तुम्हें क्या फ़र्क पड़ेगा करके, यार मेरे पास से एक करोड़ से एक ही रुपये तो गया है करके, क्या फ़र्क पड़ता है। बल्कि वो मैं भी तुम कंजूस ना हो, ठीक है, एक करोड़ में से अगर एक रुपये चला भी गया तो तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि एक करोड़ के कंपेयर में वो एक रुपये दस पैसे पचास पैसे चालीस पैसे बहुत ही कम क्वांटिटी है। लेकिन अगर मान लीजिए तुम्हारे पास है ही दस रुपये और दस रुपये में से तुम्हें तुम्हारा भाई बहन तुमसे एक रुपये लेकर चला गया, तो एक रुपये तुम्हारे लिए क्या हो जाएंगे, सिग्निफिकेंट हो जाएंगे। तो ऐसे में मैं कभी कि ऐसा नहीं बोल सकती कि zero point zero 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 यानी कि टेन की power minus thirty one insignificant है। मैं उसको किसके रिस्पेक्ट में कंपेयर कर रही हूँ ये बहुत मायने रखता है, बराबर। अब जैसे मान लेते हैं हाथी और चींटी का साइज में कंपेयर कर रही हूँ, तो चींटी हाथी के कंपेयर में बहुत छोटी है, बट अगर मान लेते हैं मैं चींटी को चींटी के बच्चों के साथ कंपेयर कर रही हूँ, तो चींटी के बच्चों के रिस्पेक्ट में चींटी क्या है, उनके लिए बहुत बड़ी है, बहुत सिग्निफिकेंट है। तो ये चीज़ मैटर करती है कि आप उसका कंपैरिजन किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हो। अगर किसी के रिस्पेक्ट में अगर आप कंपैरिजन कर रहे हो, अगर वही चीज़ आप लोगों की बहुत बड़ी है तो बेचारी वो क्वांटिटी उसके सामने क्या हो जाएगी, छोटी है ना, आपको उसको इग्नोर करना पड़ेगा। Like one million, one billion, one trillion के कंपेयर में दस पैसे का कोई मोल नहीं है। But imagine you have one rupee and आप में से कोई टेन पैसा आपका कम कर दे, तो वही टेन पैसे का भी इंपॉर्टेंस समझ में आ जाएगी तुमको। तो आप ये नहीं बोल सकते कि this value is insignificant and this value is significant. It depends कि आप मेजरमेंट किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हो, ठीक है। तो जस्ट लाइक अगर हम मैक्रोस्कोपिक बॉडीज के बारे में बात करते हैं तो मैक्रो हो कि माइक्रो हो, whenever you take certain measurement there are always a chance that something happens wrong. कुछ वहाँ पे गड़बड़ हो चुकी है, कुछ वहाँ पे एक्यूरेसी नहीं आई है, कुछ इनएक्यूरेसी आ गई है, आप प्रिसाइसली एकदम हंड्रेड परसेंट प्रिसाइसली आप उसको मेजर नहीं कर पाए हो, चाहे मैक्रो हो कि चाहे माइक्रो। लेकिन मैक्रो के केस में वो जो आपकी इनएक्यूरेसी होती है मैक्रो के कंपेयर में, ठीक है, मैक्रो के कंपेयर में वो बहुत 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 कंपैरेटिवली छोटी होती है। So we ignore that. Let's say आपका फाइव मीटर है और मैंने कहा कि तुमसे प्लस माइनस टेन की पावर माइनस सिक्सटीन मीटर की एरर होगी, यानी कि पाँच मीटर में आप या तो टेन की पावर माइनस सिक्सटीन मीटर ज़्यादा ले सकते हो या उस पाँच मीटर में टेन की पावर माइनस सिक्सटीन मीटर आप कम ले सकते हो, आपसे प्लस माइनस हो सकता है। तो तुम क्या बोलोगे, अरे पाँच मीटर में क्या तुम टेन की पावर माइनस सिक्सटीन मीटर के बारे में बातचीत करो, इग्नोर करो, आगे बढ़ो। लेकिन इमेजिन करो अगर मैं ये कहूँ कि let's say you have ten की पावर माइनस थर्टीन मीटर, ठीक है, और आप लोगों के साथ प्लस माइनस एक्यूरेसी हो गई है करके किस चीज़ की करके टेन की पावर माइनस सिक्सटीन मीटर की, तो तुम क्या टेन की पावर माइनस थर्टीन के रिस्पेक्ट में टेन की पावर माइनस सिक्सटीन को इनएक्यूरेसी को क्या तुम इग्नोर करोगे? ऑब्वियसली तुम इग्नोर नहीं करोगे, क्योंकि अब जिस रिस्पेक्ट में आप उसको नाप रहे हो वो वाली चीज़ क्या है, कंपैरेटिव है उसके, ठीक है, ऑलमोस्ट उसके कंपैरेटिव है। तो पहली बात तो ये मान लो गलती हर बार होती है, चाहे माइक्रोस्कोपिक में करो या चाहे माइक्रो माइक्रोस्कोपिक में करो, हंड्रेड परसेंट प्रिसिशन या hundred percent accuracy is not at all possible, ठीक है, ये चीज़ पॉसिबल ही नहीं है। हाँ, अब लेकिन मैक्रो में वो इतनी कम होती है कि उसको लो ना लो कोई फर्क नहीं पड़ता, बट माइक्रो में वही आपकी इनएक्यूरेसी, ठीक है, वही आपकी अनसर्टेनिटी, वही आपकी एरर, तीनों एक ही वर्ड होंगे, एक ही मीनिंग होगा। फिलहाल इस जब हम न्यूमेरिकल को सॉल्व करने जाएँगे तो इन तीनों को हम इग्नोर नहीं कर सकते, they play a significant role in our life करके, ठीक है, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल के लाइफ में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो हाइसेनबर्ग ये कहते हैं 1927 के आसपास इनका आया था ये रिसर्च पेपर में, उनका ये प्रिंसिपल आया था कि आपने अगर पोजीशन को नापने की एक्यूरेट कोशिश की तो ऑब्वियसली वो एक्यूरेट कोशिश आपकी कामयाब तो हो नहीं पाएगी, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो जाएगी। तो वो जो गड़बड़ आपसे होगी, let us denote that गड़बड़, that inaccuracy, that error, that uncertainty as delta x. अब देखो जनरली डेल्टा का जो हम लोग सिंबल होता है वो चेंज वर्ड के लिए यूज करते हैं, बट फिलहाल इसमें Heisenberg's Uncertainty Principle आप जब एग्जाम अपना ट्वेल्थ का दोगे या ट्वेल्थ के बाद अगर आप ग्रेजुएशन भी अगर केमिस्ट्री में करते हो, मैं इंजीनियरिंग की बात नहीं कर रही हूँ, क्या फिर हाँ इंजीनियरिंग अगर करनी है तो केमिकल की फील्ड में करो, फिजिकल सब्जेक्ट में, या साइंस पढ़ रहे हो केमिस्ट्री में, तो वहाँ पे Heisenberg's Uncertainty Principle में आप डेल्टा का सिंबल देखोगे, ये डेल्टा, ठीक है। तो जनरली अभी जो तुम लोगों ने प्रीवियस क्लासेस की वहाँ पे डेल्टा का मतलब तुम्हें ऐसा लगता होगा कि करके चेंज है, बट यहाँ पे डेल्टा का एक्स का मतलब होता है एरर इन पोजिशन, यानी कि जब आप किसी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की पोजीशन को नाप रहे थे तो उस पोजीशन को नापते वक्त आपसे एक एरर हो गई, बराबर आपसे क्या हो गई करके एक एरर हो गई, तो वो एरर कितनी हुई वो सिमिलरली हो सकता है आप वेलोसिटी एक्यूरेट नापने की कोशिश कर रहे होंगे तो आपसे वेलोसिटी में भी आ, आपसे एरर हो गई, तो लेट से आपकी वेलोसिटी की एरर आपकी हो गई डेल्टा we. अब बताओ वेलोसिटी की एरर यानी कि मोमेंटम में भी एरर, क्योंकि momentum is what, linear momentum is what, it is the product of mass into velocity. अब मास तो चेंज नहीं होगा ना। अब एक इलेक्ट्रॉन मान लेते हैं ए पोजीशन से बी पोजीशन पे पहुँच गया, मान लेते हैं ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ से लेके यहाँ पहुँच गया, तो क्या इसका मास चेंज हो जाएगा? मास तो फिक्स रहेगा ना, nine point one into ten की power minus thirty one K G, mass won't change. So mass पे कोई एरर नहीं आने वाली है। अगर एरर वेलोसिटी में आई है तो डेफिनेटली एरर मोमेंटम में भी आई होगी, लीनियर मोमेंटम में। So Heisenberg says that if you are going to, um, if you are going to measure position very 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 accurately, अगर तुमने पूरे डिटरमाइंड होके बैठे हो कि नहीं यार कुछ भी हो जाएगा करके मैं तो पोजीशन में एरर आने ही नहीं दूँगा, या फिर मैं पोजीशन में एरर बहुत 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 कम आने दूँगा, तो एट the same time आपसे पोजीशन में मे बी एरर बहुत कम मिले, लेकिन आपकी मोमेंटम को मेजर करने में क्या हो जाएगी, आपसे एक एरर आ जाएगी। मोमेंटम यानी कि आपने वेलोसिटी को मेजर करने में क्या कर दी, एरर कर दी, और वेलोसिटी को क्योंकि मेजर करने में एरर हो गई है तो मोमेंटम भी आपके एरर वाला ही मेजर होगा। तो Heisenberg uncertainty principle says that कि पहली बात तो आप कभी भी पोजीशन और मोमेंटम किसी भी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल का साइमल्टेनियसली यानी कि सेम टाइम पे आप कभी भी उसको एक्यूरेटली, ठीक है, मेजर नहीं कर सकते। एब्सोल्यूट एक्यूरेसी जैसी कोई भाषा ही नहीं होती है माइक्रोस्कोपिक बॉडीज के अंदर। ये आप लोगों के Heisenberg Uncertainty Principle का कहना था कि एब्सोल्यूट एक्यूरेसी is nothing. अच्छा, अभी मान लेते हैं तुम्हें टारगेट दिया जाए कि देखो तुमको सिर्फ और सिर्फ पोजीशन को ही ऑब्जर्व करना है, तो क्या होगा? हो सकता है तुम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी ले आओ। कोई तुमसे ये कहेगा कि नहीं नहीं करके तुम्हें सिर्फ वेलोसिटी को ऑब्जर्व करना है, तो तुम हो सकता है करके वेलोसिटी में जीरो एरर ले आओ, बल्कि जीरो तो होगा नहीं बट बहुत मिनिमम एरर ले आओ। बट किसी ने तुमसे कहा कि तुम्हें अपनी दोनों आँखों को कंसंट्रेट करना है और दोनों आँखों से तुम्हें पोजीशन और वेलोसिटी एकदम साइमल्टेनियसली मेजर करनी है, वो भी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ, तो Heisenberg Uncertainty Principle कहता है कि ना बाबा ये चीज़ पॉसिबल नहीं है करके। अगर आप मुझसे साइमल्टेनियसली पोजीशन और मोमेंटम दोनों को मेजर करने को बोलोगे तो साइमल्टेनियसली दोनों को मेजर मैं नहीं कर सकता, और अगर मैंने कुछ किया और मैंने कुछ वैल्यूज निकाली तो वो कुछ ना कुछ उनके अंदर इनएक्यूरेसी तो होगी ही होगी, ठीक है। This is Heisenberg Uncertainty Principle. And इसी Heisenberg Uncertainty Principle का जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है वो ये कहता है कि अच्छा अगर मुझसे कुछ गड़बड़ हुई है तो मेरी पोजीशन नापने की एरर और जो मेरी आ, क्या कहते हैं मोमेंटम नापने की जो एरर है, उन दोनों एरर का जो मेरा मल्टीप्लिकेशन है वो ग्रेटर देन इक्वल टू होगा एच अपॉन किसके, फोर पाई के। अब ये एच अपॉन फोर पाई कैसे आया, ठीक है, और उसके अलावा ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन ही क्यों आया, ये सारी क्यूरियोसिटीज जो तुम लोगों की हैं ये फिलहाल अभी अपन लोग ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में इसको सॉल्व नहीं कर सकते। क्वांटम मैकेनिक्स में इस चीज़ का आप लोगों का अच्छा खासा डेरिवेशन है करके वहाँ पे तुम लोगों को ये सारा पार्ट मिलता है।
लेकिन हम लोगों को अभी इस पार्ट में नहीं घुसना, लेकिन हाँ तुम्हें ये Heisenberg's Uncertainty Principle का ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन पता होना चाहिए। कि अगर किसी ने पूछा कि what do you know about Heisenberg uncertainty principle, point number one, delta x multiply by delta P is greater than equal to h upon four pi, right. और जहाँ पे डेल्टा एक्स का मतलब ये नहीं है कि चेंज इन पोजिशन, या फिर डेल्टा पी का ये मतलब नहीं है चेंज इन मोमेंटम। यहाँ पे डेल्टा एक्स और डेल्टा पी का मतलब ये है कि आप लोगों की कितनी एरर आपसे पोजीशन नापने में हुई है और कितनी एरर आपसे मोमेंटम नापने में हुई है। एंड बहुत ही सिंपल सा इसमें एक फंडा है कि मान लेते हैं करके, मान लेते हैं करके कि अगर आप लोगों ने डेल्टा एक्स, मान लेते हैं मैं एकदम डिटरमाइंड होकर बैठी हूँ कि आप कुछ भी हो जाए करके मैं पोजीशन को बहुत एक्यूरेटली नापूँगी, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी तो देखो मैं नहीं कर सकती, बट 99.999999% मेरी मान लेते हैं एक्यूरेसी है। तो ऐसे केस में अगर मैं 99.99999% एक्यूरेट हूँ तो मेरे एरर के चांसेस कम है। तो मान लेते हैं मैंने पोजीशन को बहुत ही एक्यूरेटली, काफ़ी एक्यूरेटली मैंने मेजर किया सच that कि मेरी पोजीशन में एरर कम से कम आई है। ठीक है, मैंने मैथ्स सब्जेक्ट की टेंथ स्टैंडर्ड में इतनी अच्छी प्रैक्टिस की, चाहे कुछ भी हो जाए करके मेरे मार्क्स कम नहीं आना चाहिए, but I ignored English. On the same hand मेरे इंग्लिश में कम मार्क्स आए थे, एटीज़ के इसमें आए थे, एटी एटी फाइव के रेंज में, मैथ्स में मुझे आउट ऑफ थे। लेकिन उसमें मैंने क्या किया, एट the same time बाकी लोग मैनेज करते हैं इंग्लिश और मैथ्स साइमल्टेनियसली, बट मैंने क्या किया, इंग्लिश को इग्नोर किया, मैंने हिंदी को इग्नोर किया। ठीक है, तो अभी यहाँ पे ये जो एरर हो रही है, जैसे मैंने इग्नोर किया, मैंने बाय चॉइस इग्नोर किया, मतलब वो एरर मेरी वजह से हुई, जो मेरे मार्क्स कम आए एटीज़ की रेंज में आए इंग्लिश एंड हिंदी में, वो मेरी एरर थी। ठीक है, क्योंकि मैंने मेरा पूरा फोकस किस पे दिया, मैथ्स पे दिया। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है। अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है क्योंकि मैं पूरा फोकस यार अपने पोजीशन पे दे रहा हूँ इसलिए मोमेंटम नहीं निकाल पा रहा, या फिर अगर मैं पूरा फोकस मोमेंटम पे दे रहा हूँ तो मैं पोजीशन नहीं निकाल पा रहा हूँ, तो ये हमारा एरर नहीं है। ठीक है, इसमें हम बाद में बातचीत करते हैं, फिलहाल अपनी जो टॉपिक कंटिन्यू कर रहे थे उस पर आते हैं कि अगर डेल्टा एक्स की वैल्यू बहुत बहुत छोटी होगी तो इससे ये समझ में आता है कि आपने जो पोजीशन है, आपने पोजीशन को काफ़ी एक्यूरेटली आपने क्या करके रखा है, मेजर कर लिया, आपने पोजीशन को काफ़ी एक्यूरेटली क्या कर दिया है, मेजर कर लिया है। ठीक है, ये बात याद रखना। लेकिन एट the same time तुम्हारा जो मोमेंटम होगा उस मोमेंटम में आपको अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी, बहुत ज़्यादा का मतलब काफ़ी ज़्यादा। और ऑन the other hand मान लेते हैं तुम पूरे डिटरमाइंड होकर के कि नहीं करके मैं अपना डेल्टा पी है उसकी जो मेरी अनसर्टेनिटी है उसको मैं बहुत छोटा रखूँगा, यानी कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं मोमेंटम का, पार्टिकल का जो मोमेंटम है उसे मैं बहुत ही एक्यूरेटली मेजर करूँगा, तो होगा क्या, आपका जो डेल्टा एक्स की वैल्यू है वो डेल्टा एक्स की वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी करके, स्मॉल हो जाएगी करके। यानी कि कहने का सिंपल सा मतलब ये है कि अगर किसी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की तुमने पोजीशन एक्यूरेटली मेजर कर ली तो आपको ज़्यादा एरर देखने को मिल जाएगी मोमेंटम में। और इसका कन्वर्स भी ट्रू है कि अगर तुमने किसी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की मोमेंटम एक्यूरेटली मेजर कर ली और तो आपको पोजीशन में एरर दिख जाएगी if you are going to measure them simultaneously then, ठीक है, if you are going to measure them simultaneously. अब इसमें पहले हम मैथमेटिकल, अ, कुछ छोटे-छोटे डेरिवेशंस हैं, अ, इस Heisenberg's Uncertainty Principle के, वो कर लेते हैं, जिसके बेसिस पे तुम लोगों को न्यूमेरिकल वगैरह पूछे जाएँगे। और उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, आप लोगों के उन टॉपिक्स पे फोकस करेंगे कि आखिर क्यों हम पोजीशन और क्यों हम मोमेंटम एक्यूरेटली साइमल्टेनियसली मेजर नहीं कर पाते हैं। तो देखो जरा, जैसे तुम सब लोग जानते हो कि मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम क्या होता है, it is the product of mass into velocity, बराबर। तो ऐसे में अगर कोई मुझसे पूछेगा कि आपके मोमेंटम में एरर हुई है, तो ऑब्वियसली मोमेंटम में एरर मास की वजह से नहीं होगी, क्योंकि मास थोड़ी ना चेंज होगा पोजीशन चेंज करने से, है ना। एरर किसमें हुई होगी, ज़रूर आपके वेलोसिटी वाले टॉपिक में हुई होगी। सो क्या मैं इस चीज़ को ऐसा लिख सकती हूँ, now I know that कि Heisenberg Uncertainty Principle is delta x into delta p is greater than equals to h upon four pi. So क्या मैं यहाँ पे डेल्टा एक्स को वैसे का वैसे ही रख के डेल्टा पी को यहाँ पे m times of delta v, ये ऐसा सब्सटीट्यूट किया जा सकता है यहाँ पर इसको, यानी कि यही Heisenberg's Uncertainty Principle क्या इस तरीके से लिखा जा सकता है कि therefore error in position multiply by error in velocity is greater than equals to h upon four pi m. M को मैं इस तरफ इसीलिए ले आई because ये आप लोगों का एक कांस्टेंट है मास, तो वो कांस्टेंट के तरफ रहे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जहाँ पे डेल्टा एक्स का मतलब क्या है, error in position, delta v का मतलब क्या है, एरर इन वेलोसिटी। अच्छा, इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ये चीज़ वैसे तो आपके काम आने वाली नहीं है, बट, uh, फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि पता होना चाहिए for the sake of GK facts, हम इसको याद रखते हैं कि आपका जो एच अपॉन टू पाई है ये कांस्टेंट है। तो होता कैसा है कि इस एच अपॉन टू पाई को एक सिंबल से डिनोट किया जाता है a, it is known as h cross, ठीक है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे प्रोनाउंस करते हैं, इसको बोलते कैसे हैं, इसको बोलते हैं एच क्रॉस। यानी कि ये जो ऊपर में मैंने ये जो आप लोगों का फॉर्मूला लिखा है, इसी फॉर्मूले को अगर मुझे एच क्रॉस के टर्म्स में लिखना है तो मैं इसे कैसा लिख सकती हूँ, delta x into delta p will be greater than equal to h upon, sorry not h upon, it will be equals to आप लोगों का एच क्रॉस अपॉन में कितना, टू। क्यों? क्योंकि एच अपॉन टू पाई को हम लोग एच क्रॉस कहते हैं। अगर मुझे मान लेते हैं इस फॉर्मूले को एच क्रॉस के टर्म में लिखना है तो क्या लिख सकती हूँ, delta x into delta v is greater than equals to h cross upon में कितना, टू टाइम्स ऑफ एम। कभी एच क्रॉस के साथ तुम्हें डील तो करना नहीं पड़ेगा, बट, uh, फिर भी मैंने बता दिया। अच्छा, अब बात आती है तीसरे फॉर्मूले पे। दो फॉर्मूले तो हम लोगों ने डिराइव कर लिए, पहला तो आपका स्टेटमेंट ही था, वो तो आपको याद ही रखना है, और तीसरा मतलब दूसरा आपने मोमेंटम को हटा के मास इंटू वेलोसिटी वाले टर्म्स में ले आए। अब तीसरे फॉर्मूले में आ जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखो तीसरा फॉर्मूला भी आपको कई बार Heisenberg's Uncertainty Principle में न्यूमेरिकल के फॉर्मेट में मिल जाएगा।
आइंस्टाइन का एनर्जी मास रिलेशनशिप बहुत ही ज़्यादा फेमस है, उठा लो उसको, E equals to M C square, बराबर। अच्छा, और उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों के पास एक और है मोमेंटम का फॉर्मूला। मोमेंटम क्या होगा, P equal to M times of V, ठीक है, M times of V। But तुम्हें तो पता है करके कि इलेक्ट्रॉन एक वेव नेचर भी शो करता है, तो let's say मैंने यहाँ पे इसको फिलहाल के लिए सी रख दिया, let's say for an instant of time मैंने इसको सी रख दिया। तो और अगर मैं इसको रेशो ले लूँ ई बाई पी, तो ये ई बाई पी का रेशो कितना हो जाएगा, ये सी आ जाएगा, है ना। ई बाई पी का रेशो कितना आएगा, सी आएगा। अब एक काम करो, यानी कि सी क्या है, सी को हमने कल डी ब्रॉय की जो हाइपोथेसिस पढ़ रहे थे उस वक्त भी मैंने तुमसे कहा था कि सी की जगह वहाँ पे we for velocity put कर दो, because आपका इलेक्ट्रॉन माना कि एक वेव है बट वो एक एक्चुअल में लाइट वेव नहीं है, तो सी वहाँ पे पुट करना थोड़ा गलत होगा। सो, इस तरीके से आप लोगों के पास ई अपॉन में ये चीज़, सॉरी ई अपॉन में छोड़ो, ये वाली चीज़ ई इक्वल टू आपके पास कितनी आ जाएगी, पी टाइम्स ऑफ we, यानी कि मोमेंटम मल्टीप्लाई बाय वेलोसिटी, ठीक है, E equals to P into V will be known as what, आप लोगों की एनर्जी, ठीक है। ये वाली चीज़ आप लोगों की क्या कहलाएगी करके, एनर्जी कहलाएगी। अच्छा ठीक है, एनर्जी पे भी बातचीत हो गई हम लोगों की, ये वाली चीज़ आप लोगों की एनर्जी कहलाने वाली है। अच्छा और क्या, अभी एक काम करते हैं, हम लोगों के पास जो हाइसेनबर्ग का Uncertainty Principle है उसमें हम लोग ना थोड़े से चेंजेस लाते हैं, थोड़े से एडजस्टमेंट्स करते हैं। कैसे एडजस्टमेंट्स करते हैं, फिलहाल तो इस चीज़ को मैं ऐसा लिख सकती हूँ कि delta E equals to delta P और मल्टीप्लाई में डेल्टा we, पूरी जगह मैंने एरर लिख दी, मतलब error in energy is equal to error in the product of error in momentum and the product of error in velocity करके, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद एज you know कि हमें इतना तो पता ही है करके कि delta P multiply by delta X, ठीक है, ये वाली चीज़ क्या होगी, greater than equal to H upon four pi. थोड़ा सा एडजस्टमेंट्स करते हैं, आप इस इक्वेशन को एक काम करो, velocity delta error in velocity से मल्टीप्लाई कर दो, थोड़ा वी ठीक से बना लेना, मेरे से गलती से फ्रीक्वेंसी बन गया था, और एरर इन वेलोसिटी से उस चीज़ को क्या कर दो, डिवाइड कर दो, एडजस्टमेंट्स। तो अब तुम ये देखो डेल्टा मतलब एरर इन पी और एरर इन वी, ठीक है, वेलोसिटी, ये वाली चीज़ क्या कहलाती है, एरर इन एनर्जी। तो यहाँ पे मैंने इसकी जगह लिख दिया ई। अभी एक्स क्या है, एक्स पोजिशन है, वी क्या है, वेलोसिटी है। So error in position divided by error in velocity, speed equal to distance upon time, therefore distance upon speed will be equal to time. So क्या मैं इसको एरर इन टाइम और यहाँ पे greater than equal to H upon four pi लिख सकती हूँ। तो ये आ गया आप लोगों के पास तीसरा फॉर्मूला, ठीक है, ये आप लोगों का वो तीसरा फॉर्मूला है। तो कई बार कैसा होता है कि पेपर के वक्त आपको हो सकता है करके इस तीसरे फॉर्मूले की भी आवश्यकता पड़ जाए। सो देयरफॉर आपको ये तीसरा फॉर्मूला कैसा याद रखना है करके कि एनर्जी और टाइम इसके बीच का ये क्या है आप लोगों का एक रिलेशनशिप है। मुझे ये लगता है इसमें किसी को कोई दिक्कत होनी चाहिए। अच्छा, अब बात आती है न्यूमेरिकल सॉल्व करने की। तो न्यूमेरिकल जैसे हम लोगों ने कल क्या किया था, जो तुम्हारा two pi r equals to n times of lambda था, ठीक है, जो तुम लोगों का क्या कहते हैं एक और था ना lambda equal to h upon m v de Broglie की हाइपोथेसिस थी, तो उसको हमने डिफ्रेंशिएट किया था, बराबर। तो अभी यहाँ पर हम लोग अभी आगे बढ़ते हैं। अभी तुम लोग जब आगे क्वेश्चंस करोगे तो हो सकता है आगे क्वेश्चंस करते वक्त तुम्हें कुछ कुछ छोटे छोटे कंसेप्ट्स की कैसा नीड पड़ जाए। सो, उन छोटे छोटे कंसेप्ट्स को आप लोग कैसा ध्यान रखना, अब ध्यान कैसे रखना करके बहुत ही सिंपल सिंपल से फैक्ट्स है करके उन चीज़ों पे अगर तुम ध्यान रखोगे तो चीज़ें गड़बड़ नहीं होंगी। जैसे पहले कल का वाला तुम लोगों को याद होना चाहिए एरर इन पोजिशन, ठीक है, परसेंटेज एरर इन पोजिशन। अभी एक छोटा सा कंसेप्ट बता रही हूँ, उसको ध्यान रखो। कल जब हमने डिफ्रेंशिएट किया था तो डिफ्रेंशिएट करके हमने कुछ रिलेशनशिप्स बनाए थे, वो रिलेशनशिप्स आपको क्या करने हैं, याद रखने हैं। वो रिलेशनशिप तुम्हारी हेल्प करेंगे इस एरर वाले क्वेश्चंस के फॉर्मूले को सॉल्व करने में, ठीक है। अच्छा, अभी आगे आगे हम लोग आ जाते हैं कि हमने अभी जो पढ़ा ये Heisenberg's Uncertainty Principle, इस Heisenberg's Uncertainty Principle का फिजिकल कंसेप्ट क्या है, फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है। देखो, एक बात तो तुम याद रखो करके कि कभी भी आप इलेक्ट्रॉन की एग्जैक्ट पोजीशन डिटरमाइन नहीं कर सकते। अब लेकिन पहली बात एक डाउट आएगा कि कल ही हमने बातचीत की है कि इलेक्ट्रॉन इतना स्मॉल होता है कि हम लोग उसको कभी भी किसी पावरफुल माइक्रोस्कोप से देख नहीं सकते, तो अब मुझे आप एक बात बताओ कि आप इलेक्ट्रॉन की पोजीशन कैसे डिटरमाइन करोगे। तो इस चीज़ की समस्या का समाधान कुछ इस प्रकार से है। वैसे ही आपके numerical point of view, exam point of view से कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए बता रही हूँ, उतने डिटेल में तो मैं घुसने की इसकी कोई नीड नहीं है। वो ये है कि हम लोगों के पास इमेजिन जस्ट से कि लेट से ये हम लोगों के पास एक ऑर्बिट है, ठीक है। अच्छा, मेरा ऑर्बिट थोड़ा स्ट्रेट बन गया है करके, रुको इसको थोड़ा बना लेते हैं प्रॉपर तरीके से। अरे फिर स्ट्रेट बन गया, <laughs> दो मिनट। ये लेट से मेरा एक ऑर्बिट, इस ऑर्बिट में मान लेते हैं यहाँ पे मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन है। इमेजिन कि अभी इलेक्ट्रॉन रुका हुआ है, इमेजिन, वैसे तो इलेक्ट्रॉन रुका हुआ रहता नहीं है, we know that, but imagine just कि इलेक्ट्रॉन रुका हुआ है। यहाँ से आप लोगों की एक मैंने लाइट रे एक भेजी। अब लाइट रे के नाम पे मैं गामा रेडिएशन ही भेज सकती हूँ, या फिर मैं सिंपल भाषा में तुमसे कहूँगी कि मैंने क्या किया, यहाँ पे आप लोगों को एक इंसिडेंट फोटॉन मैंने आप लोगों को दिया। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, फोटॉन अपने साथ एनर्जी लेकर आता है, ये बात तो तुमको पता है। जैसे मान लेते हैं मैं दौड़ते दौड़ते आ रही हूँ, दौड़ते दौड़ते अचानक से मैं एक लड़की खड़ी हुई है, उससे आके मैं टकरा गई, तो क्या होगा, वो जो लड़की स्टेशनरी खड़ी हुई थी, जब मैं उससे टकराई तो मैंने अपना मोमेंटम उसके अंदर ट्रांसफ़र कर दिया, और जब मैंने उसके अंदर अपना मोमेंटम ट्रांसफ़र किया तो लड़की कुछ देर के लिए ऐसा हो सकता है थोड़ा सा आगे की तरफ हिल जाए करके अपनी स्टेशनरी पोजीशन से, क्यों धक्का लग जाए उसको, क्योंकि मेरा मोमेंटम उसके अंदर अचानक से ट्रांसफ़र हुआ है तो उसके अंदर एनर्जी का गेन हुआ है। तो जब ये मैंने क्या किया, इंसिडेंट फोटॉन फेंका, इस इंसिडेंट फोटॉन जैसे ही ये क्या होगा करके आपके आ, उस पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन से टकराएगा, तो जब वो इलेक्ट्रॉन से टकराएगा तो उस इलेक्ट्रॉन के अंदर में वो क्या करेगा, सम अमाउंट ऑफ एनर्जी या सम अमाउंट ऑफ मोमेंटम आप ये कह सकते हो करके वो उसके अंदर क्या कर देगा, ट्रांसफ़र कर देगा करके कि लो इलेक्ट्रॉन मेरा मोमेंटम तुम थोड़ा सा क्या कर लो करके रख लो अपने पास, कुछ अमाउंट ऑफ मोमेंटम वो ट्रांसफ़र कर देगा। अब जब उसने उस कुछ अमाउंट ऑफ मोमेंटम को ट्रांसफ़र कर दिया, अभी उस बातचीत को भूल जाओ, लेकिन बचा हुआ एनर्जी का वो क्या करेगा, तो बची हुई जो एनर्जी रहेगी वो बची हुई एनर्जी आप लोगों की इस तरीके से रिफ्लेक्ट होगी। यहाँ पे तुम डिटेक्टर लगा के बैठे हो, अपना आँखें लगा के बैठे हो, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप लगा के बैठे हो, तुम्हें डिटेक्टर से वो इंसिडेंट एनर्जी क्या होगी दिखेगी और तुम बोलोगे अच्छा अच्छा वहाँ पे आपका इलेक्ट्रॉन था। मतलब जिस पोजीशन से वो एनर्जी रिफ्लेक्ट होकर आ रही है उस पर्टिकुलर पोजीशन पर आपको ऐसी फील आएगी करके कि वहाँ इलेक्ट्रॉन था, ठीक है, वहाँ पे इलेक्ट्रॉन था, आपको ऐसी फील आएगी कि वहाँ पे वो इलेक्ट्रॉन था, क्योंकि आपको कोई भी चीज़ दिखती कब है, जब उस ऑब्जेक्ट से लाइट रेज रिफ्लेक्ट होके एक इमेज तैयार करती है। इमेज के बारे में तो तुम लोगों का कंसेप्ट ज़्यादा बेटर है टेंथ स्टैंडर्ड में, है ना। तो वो वाली चीज़ क्या होती है, आपको दिखती कब है, जब उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट से सर्टेन इंसिडेंट लाइट रिफ्लेक्ट होके आपकी आँखों तक पहुँचती है। तो इस तरीके से आपको पोजीशन आपने बोला कि अच्छा करके वहाँ पे करके एक इलेक्ट्रॉन है करके, लेकिन जब तक तुम्हारे पास वो ट्रैवल करते हुए वो लाइट ट्रैवल करने वाली लाइट जब तक उस डिटेक्टर तक पहुँची, तो उस डिटेक्टर तक पहुँचते पहुँचते समय हो गया लेट से टी वन। क्या हो गया, टी वन समय लगा। टी वन समय बाद आपको आ, वो रिफ्लेक्टेड लाइट रेज दिखी और रिफ्लेक्टेड लाइट रेज के बेसिस पे तुमने बताया करके कि अच्छा करके उस पोजीशन पे मेरा करके इलेक्ट्रॉन था। लेकिन जब आप लोगों का इंसिडेंट फोटॉन उस पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन से टकराया तो उसी वक्त पे कुछ मोमेंटम उसने इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर कर दिया। तो एट द सेम टाइम आप लोगों का मोमेंटम इलेक्ट्रॉन को मिला भी और उसको ने जैसे ही उस मोमेंटम को गेन किया तो मोमेंटम को गेन करने के बाद उसने अपनी क्या की, उसके पास एक सर्टेन वेलोसिटी आ गई और सर्टेन वेलोसिटी की वजह से उसने अपनी पोजीशन क्या कर ली, चेंज कर ली। यानी कि जब तक वो रिफ्लेक्टेड लाइट रेज तुम्हारे आँखों तक पहुँची, ठीक है, तो, तो उसको तुम्हारी आँखों तक पहुँचने के लिए टी वन टाइम लगा, लेकिन उसने टी टू टाइम में ही तुरंत इंसिडेंट फोटोन की एनर्जी मिलते बराबर उसने लाइट रेज तो रिफ्लेक्ट कर दी तुरंत, और लेकिन तुरंत ही उसने टी टू टाइम के अंदर अपनी पोजीशन क्या कर ली, चेंज कर ली। पोजीशन चेंज करके वो नई जगह पे पहुँच गया। तो टी वन टाइम इंटरवल तुम्हारा बहुत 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 ज़्यादा होता है as compare to T two. यानी कि जब तुम एक्चुअल में ऐसा तुम्हें फील आती है करके कि अच्छा उस पर्टिकुलर पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन है, तो बेसिकली वहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, वो उस इलेक्ट्रॉन की सिर्फ और सिर्फ एक इमेज हमको दिखती है क्योंकि वहाँ से लाइट रेज रिफ्लेक्ट होकर आई है। बेसिकली इलेक्ट्रॉन उस जगह को छोड़ के जा चुका है कब का, टी टू टाइम इंटरवल में ही छोड़ के जा चुका है। यानी कि तुमने पोजीशन तो नाप ली, लेकिन क्या वो एक्यूरेट पोजीशन नापी? नहीं, क्योंकि तुम जब चीज़ों को देखे, जब तुम्हारी आँखों ने उस चीज़ को विजी दिया, आँखों से देखा, तब एक्चुअल में इलेक्ट्रॉन उस जगह पे था ही नहीं।
इलेक्ट्रॉन वहाँ से जा चुका था। ठीक है, तुमने देख तो लिया कि अच्छा यहाँ इलेक्ट्रॉन करके होगा, बट बेसिकली वो वहाँ पे एक्चुअली रियलिटी में अभी नहीं था। सो, कुछ एरर हमसे हो गई। लेकिन अब देखो इलेक्ट्रॉन तो अपनी पोजीशन चेंज कर गया, तो जब हमारी आँखें पूरी तरीके से फोकस कर रही थी पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन बीम की रिफ्लेक्टेड रेस को देखने के लिए, तब हम लोगों ने वेलोसिटी पे ध्यान ही नहीं दिया। सो देयरफॉर वेलोसिटी अब क्या हो गई और कितनी थी, क्या हो गई, इसके बारे में हमें कोई आइडिया ही नहीं। So this is known as कि अगर मैं पोजीशन को एक्यूरेटली मेजर करने की कोशिश कर रही हूँ तो वेलोसिटी में सोचो कितनी बड़ी एरर आ गई है करके। So this is nothing but Heisenberg uncertainty principle कि माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट अगर आप लोगे तो जब भी आप उससे एक फोटोन स्ट्राइक करवाओगे तो फोटोन के स्ट्राइक करने की वजह से एक आपका डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, नॉर्मल पाथ से आपका इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेस हो जाएगा। लेकिन जितनी स्पीड से या जितने कम टाइम में वो डिस्प्लेस होगा उससे ज़्यादा टाइम में आप लोगों के पास आँखों पे वो रिफ्लेक्टेड रे पहुंचेगी। तो यानी कि जब तुम रिफ्लेक्टेड रे को देखते हो और तुम्हें ऐसी फील आती है कि वहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, तो बेसिकली वहाँ पे इलेक्ट्रॉन होता भी नहीं है और इलेक्ट्रॉन की कहीं पोजीशन चेंज भी हो जाती है और आपको पता भी नहीं चलता है। यानी कि you cannot measure out the velocity at the momentum accurately, क्योंकि फोटोन के टकराने के इम्पैक्ट की वजह से आप लोगों को क्या दिखता है करके आ, पता चलता है करके कि यहाँ पर आप लोगों का इलेक्ट्रॉन हो सकता है, बराबर। तो बस यही आप लोगों का सही, मतलब सही था। एंड दूसरी चीज़, किसी को अगर ऐसा लगे कि नहीं हम लोग तुरंत नया इलेक्ट्रॉन जहाँ गया होगा, नई जगह पे हमारा इलेक्ट्रॉन गया होगा, वहाँ पे अपना डिटेक्टर घुमा के उसको देख लेंगे हम लोग, तो देखो ऐसा नहीं होगा। तुम अगर एक्सपेक्ट कर रहे हो कि टकराने के बाद आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो लेट से यहाँ पहुंचे, तो तुमको नहीं पता करके कि फोटोन के साथ जो कोलिजन हुआ है उस कोलिजन में उसने कितना वेलोसिटी लिया है, कितनी मोमेंटम उसने लिया है, तो इसीलिए उसका एक्सपेक्टेड पाथ जो होना चाहिए ना, उसका एक्सपेक्टेड पाथ वो नहीं होगा, वो किसी अजीबोगरीब डायरेक्शन में चला जाएगा। और इलेक्ट्रॉन दिखता तो है नहीं आंखों के में, है ना। अब जैसे एक इंसान दिखता है आंखों से, चींटी दिखती है आंखों से, मेंढक दिखता है आंखों से, कार दिखती है आंखों से कि अच्छा अभी यहाँ थी अभी वहाँ थी, इलेक्ट्रॉन दिखता तो नहीं है। अब इलेक्ट्रॉन को ढूंढने के लिए फिर से तुम्हें एक और गामा रेडिएशन फेंकनी पड़ेगी, और जब तुम फिर से गामा रेडिएशन देखोगे तो फिर से तुम पोजीशन ढूंढ लोगे, फिर से तुम आओगे क्या नहीं कर पाओगे, मोमेंटम एक्यूरेटली इसका मोमेंटम अब बाद में कितना, अब बाद में उस पर्टिकुलर इंस्टेंट में भी ढूंढ लो, लेकिन उस वक्त नहीं ढूंढ पाओगे करके कि चेंज के वक्त कितना हुआ। तो बस ये थी, यही कहती है कि आप कभी भी साइमल्टेनियसली एग्जैक्ट पोजीशन या फिर आप एग्जैक्ट मोमेंटम कभी भी माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट का कैलकुलेट नहीं कर सकते। एंड रियलिटी में आ, हमारे जैसे मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट्स के लिए Heisenberg Uncertainty Principle का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, क्योंकि हम इतने लार्ज ऑब्जेक्ट्स हैं कि हम लोगों को, हम अगर अपनी पोजीशन भी चेंज करें ना तो नेकेड आई से लोग हमारी चेंज इन पोजीशन को डिटेक्ट कर सकते हैं ईजीली। तुम अगर एक चेयर से उठ के दूसरी चेयर पे चले गए तो तुम्हारे चेंज को कोई दूसरा इंसान नेकेड आई से देख सकता है, उसके लिए डिटेक्टर, इलेक्ट्रॉन टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप वगैरह जैसी चीज़ों की कोई भी तुम्हें ज़रूरत नहीं है, किसी भी मेजरिंग डिवाइस की ज़रूरत नहीं है। एंड पॉइंट नंबर टू, अगर तुम्हें ऐसा लगे कि क्या हम लोगों की साइंस या हम लोगों की टेक्नोलॉजी के पास उतनी सफिशिएंट या उतनी बेटर डिवाइसेस नहीं है जिसकी वजह से हम लोग क्या नहीं कर पा रहे करके आप लोगों का एक्यूरेटली पोजीशन और वेलोसिटी मेजर नहीं कर पा रहे हैं, तो ये धारणा गलत है। ऐसा नहीं है, उसमें आप लोगों का कोई डिवाइस का, किसी मशीन का या फिर किसी टेक्नोलॉजी का कोई फॉल्ट नहीं है करके। अनसर्टिनिटी किसी टेक्निक की वजह से आ रही है ये नहीं है, बल्कि ये इसलिए हो रही है क्योंकि हम माइक्रोस्कोपिक थिंग्स को तब तक नहीं देख सकते जब तक हम उनके अंदर डिस्टर्बेंस पैदा ना करें। मुझे तुम अभी बैठे हुए दिख रहे हो, मान लेते हैं, क्यों, क्या मुझे तुम्हें देखने के लिए कोई डिटेक्टर या किसी प्रकार का टेलीस्कोप या फिर किसी प्रकार की कोई वे भेजनी पड़ी क्या? नहीं, बट तुम इलेक्ट्रॉन को ना देख सकते हो। तो यानी कि माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल को यदि आपको देखना है तो आपको एक डिस्टर्बेंस क्रिएट करना पड़ेगा, एंड डिस्टर्बेंस क्रिएट करने के लिए आपको एक फोटॉन को स्ट्राइक करवाना पड़ेगा, एंड जब फोटॉन स्ट्राइक करेगा तो फोटॉन के स्ट्राइक होने की वजह से आप लोग में भी पोजीशन देख पाओ, लेकिन उस इलेक्ट्रॉन में या उस माइक्रोस्कोपिक बॉडी में एक मोशन आ जाएगा और मोशन की वजह से वो अपनी प्रॉपर्टी चेंज कर लेगी, अपनी स्टेट वो चेंज कर लेगी, उसकी वेलोसिटी चेंज हो जाएगी एंड आप वो नहीं देख पाओगे। तो ये जो है ये एक फंडामेंटल लिमिटेशन है अपने नेचर का, ठीक है। ये हिसन, Heisenberg's Uncertainty Principle हमारे नेचर का एक फंडामेंटल लिमिटेशन है कि हम लोग करके ऐसा एक्यूरेट वैल्यू दोनों पोजीशन और मोमेंटम की कैलकुलेट माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट्स के लिए नहीं कर सकते। अभी Heisenberg's Uncertainty Principle का क्या इंपॉर्टेंस है हमारी डे टू डे लाइफ में, तो देखो डे टू डे लाइफ को छोड़ो, बोहर के प्रति इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंस है। इंपॉर्टेंस ये है कि बोहर के अकॉर्डिंग ऑर्बिट होते थे गोल गोल, बराबर। अगर इमेजिन करो, थोड़ा सा सोचो, ऑर्बिट गोल है, ये बोहर को कैसे पता? तभी पता होगा जब बोहर आपके इलेक्ट्रॉन की पोजीशन का पीछा कर रहा होगा। लेट से एक चींटी है, चींटी या फिर लेट्स चींटी बोले क्या, चलो चींटी मान लेते हैं, चींटी है, चींटी के पांव अपन ने इंक में डुबो दिए। अब चींटी को बोला चल चींटी, तो चींटी जब जब चलेगी तो आपको dot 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 ink के ऐसे ट्रेसेस दिखेंगे। तो अगर कोई तुमसे पूछेगा तुमने चींटी का रास्ता ट्रेस किया, तो तुम बोलोगे हाँ ये देखो चींटी का रास्ता हमने ट्रेस किया। तो बोहर ने अगर ये कहा कि ऑर्बिट सर्कुलर है, तो अब बोहर को कैसे पता ऑर्बिट सर्कुलर है? बराबर हो सकता है करके, मतलब बोहर के अकॉर्डिंग उसको कैसे पता? इसका मतलब जरूर बोहर ने इलेक्ट्रॉन की जो पोजीशन है और जो इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी है वो साइमल्टेनियसली मेजर की होगी, और जब उसने साइमल्टेनियसली मेजर की होगी तो उसको एग्जैक्ट उसने गोल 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 होते हुए देखा होगा। बट क्या ऐसा बोहर ने देखा था? नहीं देखा था। And point number two, Heisenberg कहता है ऐसा कर पाना पॉसिबल ही नहीं है। पहली बात तो पोजीशन आप लोगों की आप अगर डिटरमाइन कर रहे हो तो आपकी वेलोसिटी में चेंज आ जाता है, और वेलोसिटी में चेंज आने के बाद आप अगर एक्सपेक्ट कर रहे हो कि उस पाथ को आपको इलेक्ट्रॉन फॉलो करेगा तो इलेक्ट्रॉन आपका वो पाथ फॉलो ही नहीं करता है। तो यानी कि Heisenberg's Uncertainty Principle का एक सबसे इंपॉर्टेंट इंप्लीकेशन ये है कि ये आपके सर्कुलर ऑर्बिट्स नामक चीजें होती हैं न्यूक्लियस के आजू बाजू, जो बोहर ने कहा था इस बात को कंप्लीटली डिनाई करता है, इसको रूल आउट कर देता है कि ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि आपके इलेक्ट्रॉन जैसे पार्टिकल का आपको साइमल्टेनियसली पोजीशन और वेलोसिटी किसी भी मोमेंट पे निकालना एक हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ पॉसिबल ही नहीं है। और अगर एक्यूरेसी नहीं है पॉसिबल, आपको पता ही नहीं है कि एक इंस्टेंट बाद आपका इलेक्ट्रॉन कहाँ चला गया, तो आप ट्रेजेक्ट्री यानी कि आप पाथ कैसे बना सकते हो। सो देयरफॉर आज के बाद से हम ये मानेंगे कि इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो सर्कुलर ऑर्बिट में गोल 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 नहीं घूमते, बल्कि सर्कुलर ऑर्बिट जैसी कोई चीज़ ही नहीं होती है। तो यही आपकी ब्यूटी है साइंस की कि आप कुछ पहले पढ़ते हो, फिर बाद में आपको पता चलता है कि वो जो चीज़ हमने पढ़ी थी भूतकाल में वो चीज़ हम लोगों की क्या है, गलत है। अब आगे जब तुम पढ़ोगे तो Heisenberg's Uncertainty Principle को एक्सप्लेन करने के लिए कि अच्छा अब इलेक्ट्रॉन की अगर आप एग्जैक्ट ट्रेजेक्ट्री पता नहीं कर सकते तो फिर आप क्या पता कर सकते हो, तो उस कंसेप्ट के लिए फिर हम लोग अभी नेक्स्ट जो पढ़ेंगे वो श्रोडिंगर वेव इक्वेशन पढ़ेंगे। बट अगेन मैं बता दूँ, श्रोडिंगर वेव इक्वेशन एक बहुत बड़ा टॉपिक है क्वांटम मैकेनिक्स का। अगेन अगेन वो हम लोगों को डिटेल में नहीं पढ़ना है, थोड़ा बहुत जानना है श्रोडिंगर वेव इक्वेशंस के बारे में कि श्रोडिंगर वेव इक्वेशन होती कैसी है, उसका कुछ, अ, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन कर्व्स थोड़े बहुत, और उसके बाद डायरेक्ट हम लोगों की जंप हो जाएगी क्वांटम नंबर्स पे। और क्वांटम नंबर्स की दुनिया में बता रही हूँ तुम लोगों को इतनी पसंद आएगी करके कि उससे इजी टॉपिक तुम लोगों को पूरे केमिस्ट्री में, फिजिकल केमिस्ट्री में कहीं नहीं मिलेगा, the most easiest topic. अब रही बात ये आपका जो टॉपिक था, आ, क्या नाम है, Heisenberg's Uncertainty Principle, इस पे सवाल कैसे आते हैं, तो इस पे बहुत ही प्यारे प्यारे छोटे छोटे सवाल आते हैं। आपको डेल्टा एक्स दे देगा, डेल्टा पी पूछेगा और तुमसे पूछेगा बताओ एरर इन मोमेंटम कितना है, तो ये फॉर्मूला पता होना चाहिए। मास दे देगा, डेल्टा एक्स दे देगा, बोलेगा एरर इन वेलोसिटी बताओ, तो पता होना चाहिए कि उस वक्त हमें कौन सा फॉर्मूला लगाना है, हमें आप लोगों का ये वाला फॉर्मूला लगाना है। या फिर एनर्जी और टाइम के बीच के पूछ लेगा। अच्छा, और इवन तुम्हें ये रिलेशनशिप भी याद रखना है करके, और एक बार डिराइव करके देख लेना कैसे आया। एच क्रॉस के बारे में तुम लोगों से पूछ लेगा। अब एरर वर्ड यूज किया जा सकता है, अनसर्टेनिटी वर्ड यूज किया जा सकता है, इनएक्यूरेसी जैसा वर्ड यूज किया जा सकता है। जैसे एक छोटा सा न्यूमेरिकल मैं पूरा तो सॉल्व नहीं करूंगी, बट एक थोड़ा सा मैं बता देती हूँ, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग ये पार्ट इतना आसान है कि अगर तुम्हें टेंथ स्टैंडर्ड या टेंथ से लोअर स्टैंडर्ड में भी ये सारी चीज़ें सिखाई जाती सिलेबस में, तो तुम तो भी सीख जाते, क्योंकि सिंपल वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है, कोई ज़्यादा खोपड़ी लगाने की इसमें ज़रूरत है ही नहीं। एक इलेक्ट्रॉन है, उस इलेक्ट्रॉन की जो स्पीड है आपको दी गई है 500 मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है, और वो बोल रहा है कि उसकी अनसर्टिनिटी जो है, ठीक है, वो उस स्पीड की uncertainty, he is talking about the uncertainty in speed, यानी कि डेल्टा we की वैल्यू वो तुमसे दे रहा है 0.02%। अब मैं उसको डेल्टा we he pronounce करूंगी, भले यहाँ पे डेल्टा का मतलब चेंज ना हो, ठीक है। जब तुम एक्चुअल में कभी आगे फ्यूचर क्लासेस में पीजी में अगर Heisenberg's Uncertainty Principle का डेरिवेशन लेट से पढ़ोगे तब तुम्हें पता चलेगा कि वहाँ पे कुछ वेरिएंस, सिग्मा जैसे वर्ड्स यूज होते हैं, बट हमारे काम का नहीं हो सब, तो दिमाग नहीं खर्च करने का। तुमसे वो पूछ रहा है कि बताओ डेल्टा एक्स की वैल्यू कितनी आएगी। सो सिंस we know कि डेल्टा एक्स इंटू में delta V is greater than equals to H upon four pi M. अब याद रखना, कई लोगों से गलती हो जाती है कि उनके दिमाग में ये बात बहुत अच्छे से ठूस के बैठी रहती है कि delta x into delta P is greater than H upon कितना, फोर पाई। तो याद करो पी के लिए है, जब तुम वी के टर्म्स में वेलोसिटी के टर्म्स में रिलेशनशिप लगा रहे हो तो वो लोग एम फॉर मास लिखना या डिनोमिनेटर में भूल जाते हैं, ये गड़बड़ मत करना। अब डेल्टा we की जगह ना तो तुम 500 मीटर प्रति सेकंड पुट कर सकते हो, ना ही तुम 0.02% पुट कर सकते हो। 500 मीटर प्रति सेकंड का 0.02 परसेंटेज उसके अंदर एरर है। उसने ये नहीं बोला है कि डेल्टा we 0.02 है, अगर वो बोलता तो मैं यहाँ पे सिंपल डेल्टा we की जगह 0.02 डाल देती, बट उसने बोला है 0.02 percentage. So as you know कि डेल्टा we फिर कितना होगा, 0.02 परसेंटेज ऑफ आप लोगों का कितना, 500। तो यहाँ से जो भी कैलकुलेशन आएगी डेल्टा we डालना, एच तो तुम्हें पता ही है, मास तुम वहां पे डाल देना, हाँ बस मास आपका केजी में होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना, ग्राम में मत करना। तो तुम्हें वहां से अनसर्टेनिटी इन क्या निकल के आ जाएगी, पोजीशन डेल्टा एक्स की वैल्यू करके, ठीक है। अच्छा, मुझे ये लगता कि इसमें कोई दिक्कत होगी। अब मैं एक और चीज़ बता देती हूँ, कई बार क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जाता है कि आपने डेल्टा एक्स की वैल्यू तो कैलकुलेट कर ली, what is delta x? Delta x is uncertainty in position, this is delta x. लेकिन आपसे उसने पूछा कि percentage of uncertainty in position calculate करो, तो percentage in uncertainty in position या फिर किसी भी क्वांटिटी की परसेंटेज अनसर्टेनिटी कैसे निकालते हैं? पहले तो आपको अनसर्टेनिटी की वैल्यू पता होनी चाहिए, डिवाइडेड बाय उसकी ओरिजिनल वैल्यू पता होनी चाहिए, यानी कि उसकी ओरिजिनल पोजीशन कितनी आ रही थी, ठीक है, 5 मीटर आ रही थी। जैसे यहाँ पे आपको ओरिजिनल वेलोसिटी पता है, तो अगर कोई तुमसे percentage in uncertainty in velocity पूछेगा तो कैसे निकालोगे? डेल्टा we की एक्चुअल वैल्यू डिवाइडेड बाय उसकी ये वेलोसिटी और मल्टीप्लाई बाय 100, तो जाके तुमको ये वाली क्वांटिटी मिलेगी करके, ठीक है। तो परसेंटेज इन अनसर्टेनिटी निकालने के लिए जितनी अनसर्टेनिटी है डिवाइडेड बाय उसकी एक्चुअल वैल्यू मल्टीप्लाई बाय 100, फिर वो तुमसे चाहे तो कुछ भी तुमसे वो पूछ सकता है करके।
ठीक है। और इसके अलावा तो इसमें और कुछ नहीं है, बाकी जो छोटे मोटे न्यूमेरिकल्स हैं जो शीट में दिए हैं, शीट छोड़ो जो पहले आज पीडीएफ शेयर की है, इमेज शेयर की है, उसमें के पहले बना लो, उससे तुम्हें इस टॉपिक पे पर्टिकुलर कमांड आ जाएगी कि इसके जैसे न्यूमेरिकल अगर आए तो हम लोगों को कैसे बनाना है। एंड उसके बाद फिर शीट अटेम्प्ट करना, उसमें जहाँ भी तुम्हें डी ब्रोगाई और जहाँ भी तुम्हें Heisenberg's Uncertainty Principle दिखे उनके क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेना। कल हम लोग जो टॉपिक पढ़ेंगे वो एटम का क्वांटम मैकेनिकल मॉडल पढ़ेंगे, क्योंकि बोहर का मॉडल तो रूल आउट हो गया ना कि सर्कुलर ऑर्बिट जैसी कोई चीज़ ही नहीं होती। So now we are going to study quantum mechanical model and उसकी श्रोडिंगर वेव इक्वेशंस। ठीक है, कल का काम थोड़ा बहुत ही थ्योरेटिकल और पकाऊ होने वाला है, बट, uh, क्या कर सकते हैं, अब आधी अधूरी नॉलेज के साथ ही, इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ ही जितना पढ़ सकते हैं उतना पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हाइसेनबर्ग खत्म होता है। आज अटेम्प्ट कर लो, तुम्हारे पास आज का दिन है, कल का दिन है, एंड, uh, संडे के दिन तुम लोग कैसा क्वेश्चन अपने भेजोगे कि किसका आंसर किस ऑप्शन के, मतलब क्या क्या मैच नहीं हो रहा है। वैसे तो हो जाना चाहिए, बट कभी-कभी होता है ना एक आधी ऑप्शन गलत मैं लिख देती हूँ या फिर गलत प्रिंट हो जाता है वगैरह जो भी, तो थोड़ा देख के बताना कि इसमें क्या किसका मैच नहीं हो रहा है करके। ठीक है, फिर अभी के लिए हम इसको ओवर करते हैं।